दोस्तों, आज तेरह अप्रैल है और आज आज ही के दिन 102 साल पहले तेरह अप्रैल 1919 को jaliyawala Bagh hatyakand हुआ था। आइए जानें कि जलियांवाला बाग कहाँ है और यह हत्याकांड क्या था। तो जलियांवाला बाग पंजाब के अमृतसर शहर में स्थित है और तेरह अप्रैल को जो है यहाँ हत्याकांड की घटना घटित हुई थी, इसको जानने के पूर्व हमें इतिहास के कुछ अन्य घटनाओं को देखना होगा। आप जानते हैं कि इतिहास क्रमिक घटनाओं का अध्ययन है और जब हम इसके पूर्व की कुछ कुछ घटनाओं को साथ लेकर चलेंगे तो इस हत्याकांड या इस घटना की आपको पूरी जानकारी जो है वो एक कहानी के रूप में प्राप्त हो जाएगी। आइए शुरू करें हम फर्स्ट वर्ल्ड वार, प्रथम विश्व युद्ध से, जो कि आप जानते हैं, जानते होंगे कि 1914 से लेकर 1919 तक चला था। तो इसमें मैं बता दूं कि फर्स्ट वर्ल्ड वार के दौरान गांधी जी चूँकि उस समय ये मानते थे कि यदि अंग्रेज़ों के समक्ष अपनी मांगों को सही तरीके से रखें तो अंग्रेज़ सरकार उन, उन मांगों पर विचार करेंगे। अतः उन्होंने अंग्रेज़ों का साथ देने को सोचा और उस समय अधिक से अधिक भारतीयों को सेना में भर्ती होने के लिए प्रेरित किया गांधी जी ने। इसलिए ब्रिटिश सरकार ने उनको कैसर कैसर हिंद की उपाधि से भी सम्मानित किया और गांधी जी का नाम जो है भर्ती करने वाला सार्जेंट के रूप में हो गया, हुआ। तत्पश्चात हुआ क्या, जो गांधी जी सहित अन्य भारतीय थे सभी को ये उम्मीद थी कि फर्स्ट वर्ल्ड वार की समाप्ति के पश्चात ब्रिटिश शासन जो है वो भारतीयों को स्वशासन प्रदान करेंगे, लेकिन हुआ नहीं ऐसा। जैसे ही वर्ल्ड वार ख़त्म हुआ और मित्र राष्ट्र जीते, मित्र राष्ट्रों में ब्रिटेन भी था, लेकिन इन्होंने भारतीयों को कुछ भी नहीं दिया, उल्टे और दमन, जो दमन चक्र था वो और अधिक तेज कर दिया गया। ऐसी स्थिति में हुआ क्या, भारत में क्रांतिकारी गतिविधियों में वृद्धि हुई और चूंकि गांधी जी का भी हृदय परिवर्तन हो चुका था इन इन घटनाओं के परिणाम स्वरूप, इसलिए गांधी जी भी अंग्रेजों को किसी भी तरीके से सहयोग करने के पक्ष में नहीं थे, बल्कि उन्होंने भी उनके खिलाफ प्रदर्शन शुरू कर दिए। अब इन्हीं सब चीज़ों से जो है इन घटनाओं के कारण और विशेष रूप से क्रांतिकारी गतिविधियों के दमन के, के लिए अंग्रेजों ने एक नया कानून लेके आए, rowlatt act कानून, जिसको काला कानून कहा जाता है या आतंकवादी निरोधक कानून कहा गया उस समय। ये क्या कानून था? किसी भी व्यक्ति को मात्र शक के आधार पर, शंका के आधार पर गिरफ्तार करके जेल में डाल दिया जाएगा और उस व्यक्ति को वकील, अपील और दलील कुछ भी नहीं सुनी जाएगी। आप जानते हैं कि आज की डेट में यदि किसी व्यक्ति को गिरफ्तार किया जाता है तो उसको बंदी प्रत्यक्षीकरण का अधिकार है, मूल अधिकार है ये, मतलब 24 घंटे के अंदर मजिस्ट्रेट के समक्ष पेश किया जाएगा, ठीक है। बट इस मूल अधिकार बंदी प्रत्यक्षीकरण हेबियस कॉर्पस का उल्लंघन हुआ rowlatt act के जरिए, इसीलिए इसको भारतीयों ने क्या बोला, काला कानून।
अब इस एक्ट का विरोध होना लाजमी था। संपूर्ण भारत में इस एक्ट का विरोध हुआ। गांधी जी ने rowlatt act सत्याग्रह शुरू कर दिया, ठीक है, और संपूर्ण भारत में विरोध प्रदर्शन शुरू हुए। लेकिन इन सब विरोध प्रदर्शनों का मुख्य जो केंद्र था वो पंजाब था। पंजाब में भी विरोध प्रदर्शन शुरू हो गए और इसी सिलसिले में गांधी जी ने पंजाब जाने का प्लान बनाया। 6 अप्रैल को गांधी जी पंजाब के लिए निकले, लेकिन पंजाब की स्थिति को देखते हुए ब्रिटिश शासन ने उनके पंजाब पहुंचने के पूर्व ही उनको गिरफ्तार करके वापस गुजरात अहमदाबाद भेज दिया। पंजाब वासी जो है पंजाब में भारतीय और इस घटना से जो है गुस्सा हुए। और एक और घटना हुई कि जो पंजाब के मुख्य नेता थे, दो थे, dr Satyapal और dr Saifuddin kitchlew, इन दोनों को rowlatt act के तहत बंदी बना लिया गया। इन घटनाओं से पंजाब का जनमानस, उनके मन में अंग्रेजों के खिलाफ तीव्र भावना भर गई और उन्होंने क्या हुआ, इन घटनाओं पे विचार विमर्श करने के लिए, मतलब rowlatt act का विरोध करने के लिए और अपने नेताओं, जो हमने अभी नाम बताया dr Satyapal और सैफुद्दीन kitchlew, इनकी रिहाई के उद्देश्य से तेरह अप्रैल को एक शांतिपूर्ण सभा की। और ये सभा कहाँ की गई? पंजाब के अमृतसर के जलियांवाले बाग में। अब यहाँ आपको मैं बता दूँ कि jaliyawala Bagh जो है वो पंजाब में है, अमृतसर में। अमृतसर में स्वर्ण मंदिर है, गोल्डन टेम्पल, उसी उसी से दो चार पांच कदम आगे, मतलब लगा हुआ है, लगा हुआ क्षेत्र, थोड़ी दूर पे jaliyawala Bagh है। ये जो है किसी समय जल्ली नाम के व्यक्ति की संपत्ति हुआ करती थी, इसलिए इसका नाम jaliyawala Bagh पड़ा था। और इस बाग की खास बात यह है कि एक तो मीडियम साइज बाग है, बहुत बड़ा नहीं है, और सबसे बड़ी बात यह है कि इसमें जो एंट्रेंस है, प्रवेश द्वार है, वो छोटा सा है, एक ही है, है ना, एक ही है और छोटा सा है, मतलब अन्य किसी जगह से कोई व्यक्ति आ और जा नहीं सकता था। सुबह से ही वहाँ पर शांतिपूर्ण सभा चल रही थी। हुआ ये, अब आपको दो तीन चीज़ें और जानना होगा कि उस समय संपूर्ण भारत में जो वायसराय था, जो कि संपूर्ण भारत का होता था, वो चेम्सफोर्ड था, और पंजाब का जो लेफ्टिनेंट गवर्नर था वो जनरल ओ डायर था, या ओ डायर मान के चलें आप, ठीक है। और जो लेफ्ट, जो वहाँ का सैन्य प्रमुख था अमृतसर शहर का, वो था जो मूलतः ब्रिगेडियर था, ब्रिगेडियर आर डायर, जो आर डायर के नाम से प्रसिद्ध है। आपको पता है, सभी लोग जानते हैं कि गोली चालन जो करवा, करवाया था इस घटना में, वो आर डायर ने कराया था। लेकिन आपको इन दोनों डायरों में अंतर समझना होगा। मैं आपको फिर से बता दूं कि जो पंजाब का लेफ्टिनेंट गवर्नर था वो जनरल ओ डायर था, और जो सैन्य प्रमुख था उस समय वो आर डायर था, ठीक है। तो जनरल आर डायर को पंजाब की स्थिति के नियंत्रण के लिए कमान सौंपी गई थी।
दोपहर पश्चात ये jaliyawala Bagh जहां शांतिपूर्ण सभा चल रही थी और हजारों की संख्या में लोग इकट्ठे थे, जहां बच्चे, बुजुर्ग, महिला, पुरुष सभी थे, वहां उस गेट पे पहुंच गया जनरल आर डायर और इसने भारतीयों को बिना किसी पूर्व सूचना के, ठीक है, गोली चलवाना शुरू कर दिया, अंधाधुंध फायरिंग। उससे क्या हुआ, हजारों की संख्या में लोग मर गए, शहीद हो गए। हम शहीद शब्द यूज़ करें ज़्यादा बेटर होगा, क्योंकि भारतीयों ने इस, जो है उस ज़माने में जो अंग्रेज़ों का खिलाफ जो प्रदर्शन किया वो निश्चित तौर पे वो शहीद हैं और साथ ही हज़ारों की संख्या में घायल हुए। ये भी आपको बता दें कि जो जलियांवाला बाग है वो चूँकि अभी अभी चर्चा हमने किया कि चारों तरफ से घिरा हुआ है, निकलने का रास्ता नहीं है, एक बात। दूसरी बात, वहाँ एक कुआं था, ठीक है, तो जान बचाने के लिए भारतीय उस कुएं में कूद कूदते गए। वो कुआं जो है धीरे धीरे इतने ज़्यादा संख्या में आदमी जो है इकट्ठे हो गए कुआं के अंदर कि दम घुटने से ही मृत्यु हो गई। मतलब एक तरफ गोलियां चल रही थी और दूसरी तरफ जो है कुएं में व्यक्तियों की संख्या अत्यधिक होने के कारण दम घुट गया। general Dyer तब तक गोलियां बरसाता रहा जब तक पूरा मैदान खाली नहीं हो गया। अब हुआ ये कि इस घटना से जो है संपूर्ण भारत स्तब्ध रह गया। इसकी जो है इस घटना की लपटें ब्रिटेन तक गई और अंग्रेज़ों ने इसकी जांच के लिए hunter committee बनाई, ठीक है। hunter committee जो थी वो आठ सदस्यीय थी, पांच जो है अंग्रेज सदस्य थे उसमें और तीन भारतीय सदस्य थे। और इस घट इस hunter committee ने जनरल आर डायर को निर्दोष सिद्ध किया। उन्होंने ये भर बोला कि स्थिति के नियंत्रण के लिए जनरल आर डायर ने अति उत्साहवश बल प्रयोग किया है। और जब यहाँ नौकरी से बर्खास्त करके उसको वहाँ वो वापस जनरल आर डायर गया ब्रिटेन, तो वहाँ उसको भारतीय साम्राज्य का रक्षा कहा गया, मान की तलवार भेंट की गई। भारतीय जो हैं इस बात से अत्यंत दुखित हुए और राष्ट्रीय कांग्रेस ने इस घटना की जांच के लिए एक कमेटी बनाई जो कि पंडित मदन मोहन मालवीय की अध्यक्षता में बनाई गई थी और जिसके सदस्य पंडित मोतीलाल नेहरू और Mahatma Gandhi थे। इस कमेटी ने general Dyer को इस घटना के लिए पूर्ण रूप से उत्तरदायी ठहराया। जो hunter committee थी, जो सरकारी कमेटी थी, उसने इस घटना में 379 व्यक्तियों को की मृत्यु बताया और 1000 व्यक्ति घायल बताया, जबकि जो कांग्रेस द्वारा गठित कमेटी थी मदन मोहन मालवीय वाली, उसमें 1000 से अधिक व्यक्तियों भारतीयों को शहीद बताया गया और 3000 से अधिक व्यक्ति घायल होना बताया गया। अब इस घटना से हुआ या हुआ ये यह है कि पूरा जो है भारतीय जनमानस उसका अंग्रेजों के खिलाफ जो है विरोध प्रदर्शन अधिक तीव्र हो गए। जो भारतीय कार्यकारिणी कार्यकारिणी जो वायसराय की कार्यकारिणी परिषद के सदस्य थे शंकरन नायर, उन्होंने इस्तीफा दे दिया। रविन्द्रनाथ टैगोर ने सर की उपाधि छोड़ दी, है ना, त्याग दिया। और Mahatma Gandhi ने अपने कैसरे हिंद की उपाधि छोड़ दिया। गांधी जी ने क्या किया, अब बोला अंग्रेज सरकार शैतान है, इस, इसका और अधिक सहयोग करना किसी भी हालत में उचित नहीं है। और उन्होंने इस इन्हीं सब घटनाओं के परिणाम स्वरूप असहयोग आंदोलन प्रारंभ किया भारत में, और भारत में साथ ही नवयुवकों के द्वारा क्रांतिकारी गतिविधियां भी तेज हुई। तो हम इस jaliyawala Bagh hatyakand को इतिहास की एक ऐसी घटना कह सकते हैं जिसने भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन की दशा और दिशा दोनों परिवर्तित कर दिया। आइए हम कुछ देखें वर्तमान परिप्रेक्ष्य में। ये जो आप स्क्रीन पर देख रहे हैं कि ये उन दीवालों पे जो गोलियों के निशान हैं, बुलेट्स मार्क हैं। जब आप कभी जल जलियांवाला बाग यदि जाएँ तो ज़रूर ये, ये देखेंगे कि बुलेट्स मास्क मास्क के तौर पे आज भी जो है गोलियों के निशान है, बुलेट मार्क्स, ये जो है आपको दिख रहे हैं दोनों फोटोज़ में आप देख पा रहे होंगे। ये शहीद स्मारक जो है वहाँ बनाया गया है और ये वह शहीदी कुआँ है जिसमें व्यक्ति कूद के अपनी जान बचाने की कोशिश कर रहे थे। अब एक चीज़ मैं और यहाँ पर बता दूँ आपको कि जो दोनों डायर हैं, ओ डायर जो लेफ्टिनेंट गवर्नर, आर डायर, उनका क्या हुआ? तो जो जिसने गोली चलवाया था आर डायर, वो तो 1928 में ही ख़त्म हो गया था, पैरालिसिस हो चुका था उसको और ख़त्म हो गया था। और जो लेफ्टिनेंट गवर्नर था ओ डायर, वो जीवित था। तो एक व्यक्ति था पंजाब का, ऊधम सिंह, कहते हैं कि इनके ऊधम सिंह के पिता जो हैं इस हत्याकांड में ही शहीद हुए थे। तो ऊधम सिंह ने जब ये उस समय बच्चा था, ये जब बड़ा हुआ तो 1940 में जाकर ओ डायर की इन्होंने लंदन में हत्या की। तो ये जो jaliyawala Bagh hatyakand है वो तत्कालीन समय में इसने भारतीय इतिहास की दिशा बदली थी और ये आज भी प्रासंगिक है।